जब तुम अस्सी के थे तब तुमसे दौड़ा नहीं गया, अब बयासी के होके कैसे दौड़ लोगे? ये बहुत बड़ी भूल है, इसको अच्छे से लिख लो कि ये विचार कभी मत करना।
तो अब ये मैं डिफरेंशिएट ही नहीं कर पा रही हूँ कि बेईमानी कब होगी, बेईमानी क्या है और मैं कब मानूं कि मैं बेईमानी कर रही हूँ।
जो बातें न करने का मन करता हो वो बातें ज़रूर करो। जिन सवालों से घबरा घबरा के छुपते फिरते हो उन सवालों का सामना करो। क्यों करी बेईमानी? दो टूक बात करो। मर्जी थी, एक बारी मान लिया कि मर्जी थी इसलिए बेईमानी करी, अब कुछ संभावना पैदा होगी कि शायद बेईमानी से मुक्त भी हो पाओ। क्या ईमानदारी नहीं कर सकते थे? कर सकते थे, करी नहीं। क्यों नहीं करी? आदत लग गई है, वाजश्रवा है, कई पीढ़ियों से सिर्फ बेईमानी की खाई है, तो अब ऐसा लगने लगा है कि ऐसा ही तो खाया जाता है। चलो पीढ़ियों को भी छोड़ दो, अपने ही जीवन में पिछले कई सालों से बेईमानी की खाई है, तो भीतर ही एक अभ्यास हो गया है, आदत लग गई है। सब लोग मान गए देखो मैं दानवीर हूं, वाजश्रवा, मैंने सबको बेवकूफ बनाया जा सकता है। अगर दस बार बना दिया तो ग्यारहवीं बार भी बनाऊंगा ना। इसलिए बेईमानी को सफल न होने देना बहुत ज़रूरी है। बात आपके अड़ने की नहीं है, बात यह है कि जिसकी बेईमानी को आपने एक बार नहीं पकड़ा, आप उसे प्रोत्साहित कर रहे हैं दस और बेईमानियां करने के लिए। माँ बाप का धर्म है कि बच्चे कहीं बेईमानी कर रहे हैं उनको पकड़ें। अगर बच्चे की बेईमानी नहीं पकड़ी तो बच्चे से ज़्यादा बड़ी गलती माँ बाप ने कर दी। बच्चे के प्रति आपका कर्तव्य है, जिम्मेदारी है कि वो जहाँ कहीं भी धूर्तता, कपट इस तरह का कुछ कर रहा हो, आप उसको पकड़ लीजिए, अन्यथा उसमें ये भाव बैठ जाएगा कि बेईमानी करके मज़े लिए जा सकते हैं और पकड़े भी नहीं जाएंगे। हुँ? कोई व्यवस्था चल रही है, कोई सिस्टम है और उसके लोग बेईमानियां कर रहे हैं, तो इसमें दोष उनका है जो इस व्यवस्था के संचालक हैं, जो व्यवस्थापक हैं। आपने ये गुंजाइश छोड़कर कि बेईमानी के साथ भी काम चल जाएगा, आपने उन लोगों को बेईमानी का अभ्यास करा दिया। अभ्यास हो गया, अब रसरी आवत जात सिल पर पड़त निशान, उसके बहुत गहरा निशान पड़ गया है, उसको पूरा भरोसा हो गया है कि बेईमानी is the way of life. अब उसको विचार भी नहीं करना पड़ता बेईमानी करने के लिए, उससे बस बेईमानी लगभग हो जाती है। वो जो क्षण होता है चुनाव का, वो जो अवसर होता है, वो अवसर उसके लिए धीरे धीरे बहुत संकुचित हो गया है। चुनाव का अवसर तो हमेशा रहेगा, पर the window of discretion has shrunk. समझ रहे हो बात को? बहुत अब एक मध्यम सा हल्का सा एहसास होता है कि मैं बेईमानी करने जा रहा हूं, और इतना मध्यम होता है एहसास, और उस एहसास का दमन करने का इतना अभ्यास कर लिया है कि हम उस एहसास को बिल्कुल उपेक्षा कर देते हैं उसकी। कोई जैसे बहुत हल्की सी आवाज़ आई हो, बहुत हल्की सी आवाज़ आई हो। मुक्तिबोध की एक पंक्ति थी और वो बिल्कुल छप गई थी मुझको। मुझे पुकारती हुई पुकार खो गई कहीं। आपके ही भीतर वो सच्चाई बैठी है जो पुकारती है, पर बहुत लंबे अरसे तक अभ्यास कर लो उस पुकार को न सुनने का, तो वो पुकार खो जाती है। मुझे पुकारती हुई पुकार खो गई कहीं। समझ में आ रही बात? जैसे वो भी कहती हो कि मेरी पुकार का कोई सम्मान तो हो नहीं रहा है, मैं आग्रह कर रही हूँ, मैं सूचना दे रही हूँ, मैं निवेदन कर रही हूँ, मैं बता रही हूँ, कोई सुन तो रहा नहीं। और आप सौ बार बताएं कोई सुने ना, तो आप भी क्या करते हैं, बताना कम कर देते हैं। बताने का आपका उत्साह मंद पड़ जाता है। वो जो भीतरी पुकार होती है वो धीरे धीरे एकदम दब जाती है। इसी को लेकर के जो प्रतीक दिया जाता है वो कई बार होता है छेदों वाली बाल्टी का। हम्म? बाल्टी में जब पहला ही छेद हो रहा हो तभी उसको रोक दो, तभी रोक दो।
हर बेईमानी के साथ आपकी बाल्टी में एक छेद और बढ़ जाता है, बाल्टी का भरना और मुश्किल हो जाता है। एक समय आता है जब बाल्टी में छेद ही छेद होते हैं। अब उसमें कितना भी ज्ञान भरो रुकेगा नहीं। जैसे टाइटैनिक था, वो जो बर्फ थी उसने खंजर की तरह आकर के टाइटैनिक के तल्ले में छेद किया था। उससे क्या हुआ था? उससे क्या हुआ था? पानी भरने लग गया था। और जितना पानी भरेगा उतना डूबेगा, और जितना डूबेगा पानी उतनी तेजी से भरेगा। समझ में आ रही बात? ये होता है बेईमानी के साथ। वाजश्रवा, हर बेईमानी आपको अगली वाली बेईमानी के लिए और ज्यादा तैयार कर देती है। तो पहली ही मत करो। अगर रोकना आसान था तो पहली बेईमानी को रोकना आसान था। बेईमानियां जितनी बढ़ती जाती हैं उनको रोकना उतना मुश्किल हो जाएगा। ये चीज़ ऐसी है जिसको अगर शुरुआत में ही रोक दिया तो रोक दिया, ये चीज़ आगे बढ़ गई तो आपके रोके नहीं रुकेगी, फिर रोकी जा सकती है क्योंकि बात तो चुनाव की है, पर वो चुनाव करना आपके लिए कठिन होता जाएगा। हम्म? पहला चूहा दिखाई दिया घर में, उसको तभी पकड़ लो, बाहर छोड़ाओ, नहीं तो नहीं तो पता नहीं कितने हो जाएंगे। अब कैसे करोगे? जब एक था तब नहीं कर पाए, तो अब जब चालीस हो गए अब कैसे करोगे? लेकिन हमारा आग्रह यही रहता है जी हम देख लेंगे, आगे देख लेंगे। तुम ज़रा ईमानदारी से अपना मुंह देख के बताओ, जब सिर्फ एक चूहा था तब तुमसे नहीं हुआ काम, उसको पकड़कर बाहर छोड़ने का काम तब तुमसे नहीं हुआ जब सिर्फ एक था चूहा। अब तुमने चालीस कर ली, अब कैसे उसे छोड़ाओगे बताओ तो?
बेईमानी का हर प्रकरण आने वाले समय में ईमानदारी को और असंभव बनाता जाता है। एक उदाहरण और दिए देता हूं, मोटापा। आप 80 किलो के हो गए और कहा गया कि साहब दौड़ आइए, आपसे दौड़ा नहीं जा रहा, आप थोड़ा जब 200 मीटर जाते हैं वहीं पे हाँफने लग गए, रुक गए। और 200 मीटर पे हलवाई की दुकान थी, जहाँ हाफे वहीं पे बगल में जलेबी भी है, कचौड़ी भी है, और निकले थे दौड़ने और छक करके जलेबी कचौड़ी खा ली और बयासी के हो गए। अब क्या बोल रहे हैं खाते हुए अपने आप को? खा लेते हैं फिर दौड़ लगाएंगे। जब तुम 80 के थे तब तुमसे दौड़ा नहीं गया, अब 82 के होके कैसे दौड़ लोगे? बोलो। ये बात बेईमानी पे लागू होती है। शुरू में ही रोक दिया तो रोक दिया, उसका अभ्यास हो गया तो नहीं रोक पाओगे। हम्म, एक और उदाहरण दिए देता हूं। एक प्रकरण किसी एक अध्याय किसी किसी किताब का मुझे आज पढ़ना था और एक पढ़ना था कल और एक पढ़ना है परसों, मान लो 3 है उसमें, और आज मैंने पढ़ा है आधा और मैं अपने आप को बोल रहा हूं 3 दिन है ना, सो जाता हूं, कल डेढ़ पढ़ लूंगा। इसमें बताओ तार्किक भूल कहां पर हो रही है? 3 दिन में 3 प्रकरण पढ़ने हैं, आज मैंने पढ़ा है आधा और मैं कह रहा हूं सो जाता हूं, कल डेढ़ पढ़ लूंगा। इसमें तार्किक भूल कहां पर हो रही है? आज तुम एक नहीं पढ़ पाए, कल क्या डेढ़ पढ़ लोगे? कल क्या डेढ़ पढ़ लोगे? और आज तुम पर दबाव भी नहीं था, और कल जब शुरुआत करोगे तभी से दबाव रहेगा। अगर आज आधा पढ़ा है तो कल चौथा ही पढ़ोगे, आज आधा पढ़ा है तो कल डेढ़ा नहीं पढ़ोगे, आज कल पढ़ोगे चौथाई। पर ये तर्क हम समझते नहीं, हम समझते हैं हम आज की बेईमानी को कल की ईमानदारी से ढक सकते हैं, हम किसी तरह से उसकी क्षतिपूर्ति कर सकते हैं, कॉम्पेंसेट कर लेंगे। ये बहुत बड़ी भूल है, इसको अच्छे से लिख लो कि ये विचार कभी मत करना। आज की बेईमानी को कल की ईमानदारी से कभी नहीं ढक पाओगे, क्योंकि आज अगर बेईमान हो तो कल ईमानदार होना और ज्यादा मुश्किल हो जाएगा।
अगर ईमानदार हो सकते हो तो अभी हो सकते हो, और अगर अभी भी नहीं हो पा रहे तो कल तो एकदम ही नहीं हो पाओगे। समझ में आ रही है बात ये? धीरे धीरे करके यही कर्मफल कहलाता है। धीरे धीरे करके हमारी हालत ऐसी हो जाती है कि हमें कुछ सुनाई नहीं देता। हमें ऐसा लगता है जैसे जो सारा काम है वो ऑटोमेटिक हो रहा है, यंत्रवत हो रहा है, भीतर कुछ पुकार रहा है, बिल्कुल सुनाई देना बंद हो जाता है। फिर हम ये तक कहना शुरू कर देते हैं कि मैं क्या करूँ, मैं तो ऐसा ही हूँ, मैं तो मजबूर हूँ, हुँ? मुझे तो आदत लग गई है चोरी की, मैं तो क्लेप्टोमेनियाक हूँ, मुझे कुछ भी दिख जाता है मैं तो उठा लेता हूँ। तुम भूल गए कि जब तुमने पहली बार उठाया था तब तुम्हारे पास चुनाव था, तब किसी ने पुकारा था भीतर जोर से, चीज तुम्हारी नहीं है, क्या कर रहे हो? पर तुमने नहीं सुना। क्यों नहीं सुना? कारण बताओ।
कोई कारण
ऐसे बोलो कोई कारण नहीं तो मजा नहीं आता। हालांकि सही बोला कोई कारण नहीं, तो कारण बता देना चाहिए। कारण क्या है? मेरी मर्जी, मेरी मर्जी। तो जब पहली बार बेईमानी करी थी तब किसी ने पीछे से बोला था मत करो, तो तब तो बोल गए मेरी मर्जी। दूसरी बार भी उसने चेताया था, पर जब दूसरी बार चेताया था तब उसकी आवाज कैसी थी? थोड़ी कम हुई। तीसरी बार फिर चेतावनी आई, उसकी आवाज। और जब सौवीं बार तुम चोरी करते हो तब जो भीतर से आवाज आती है वो कैसी रहती है? शून्य कभी भी नहीं होगी, कभी भी नहीं होगी। अगर प्राण है, अगर चेतना है, तो वो जो भीतर से आवाज आती है, मैं अंतरात्मा वगैरह की बात नहीं कर रहा हूं, कॉन्शियस की, मैं चेतना का जो सत स्वभाव है उसकी बात कर रहा हूं। चेतना का स्वभाव है मुक्ति चुनना, चेतना का स्वभाव है सत्यता, सत्य का वर्ण करना। तो जहां कहीं भी आप असत्य को चुन रहे होंगे, चेतना भीतर से कसमसाएगी। तो बस ये है कि उसकी जो आवाज़ है वो मंद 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 और मंद पड़ती जाएगी। जिसको आवाज़ मंद पड़ती जाएगी आपके लिए खुशखबरी बन जाएगी। बताइए क्यों? भीतर से कोई विरोध आएगा नहीं। जब भीतर से कोई विरोध आएगा नहीं तो आप क्या बोल दोगे? ये तो मुझसे बस हो जाता है, मैं तो ऐसा हूं, मुझे तो ऐसा लगा ही नहीं कि इसमें कुछ गलत है, मुझे तो लगा ही नहीं कुछ गलत है। एक दिन तुझे लगा था कुछ गलत है, एक दिन तू जानता था कि ये जो तू कर रहा है गलत है, उस दिन तूने चुनी थी बेईमानी। अब तुझे लगना भी बंद हो गया है कि ये गलत है। और जो तेरे साथ के हैं उनको दिखता है ये गलत है, तुझे दिखता भी नहीं कि गलत है।
मनुष्य के लिए सबसे दयनीय दर्दनाक स्थिति वो है जब प्रभाव, अभाव ये सब उसका स्वभाव बन जाते हैं। जब झूठ ही उसकी आत्मा बन जाता है। और ये करा जा सकता है, अभ्यास से साधा जा सकता है। जैसे अभ्यास से मुक्त हुआ जा सकता है, वैसे ही अभ्यास कर करके कर करके पक्का वाला गुलाम बना जा सकता है। वैसों को देखे कोई मुक्त कराने भी आया हो तो उसके पसीने छूट जाते हैं, इनका क्या करेंगे। होता है ना कि कई बार मरीज की हालत बहुत ख़राब हो तो डॉक्टर लौटा ही देता है, देखा है? तो क्या करे बेचारा, उसके छक्के छूट गए उसको देख कर, बोले इसका अब मैं करूं क्या भाई, पहले ले आते, एक हफ्ता पहले ले आते, लाना तो चाहिए था छः महीने पहले, छः महीने पहले भी नहीं लाए तो हफ्ता भर पहले ही ले आते। इसके मुश्किल से दो चार घंटे के प्राण बचे हैं, अब तुम यहाँ लाए हो, क्यों अब इसकी मृत्यु मेरे हाथों हो? कहता है इसे तुम घर ले जाओ या कहीं भी और ले जाओ, मैं नहीं स्वीकारूंगा। हम कहते हैं इसमें चिकित्सक की गलती है, चिकित्सक एकदम हृदयहीन है, देखो ये किस तरह के डॉक्टर हैं। कभी सोचिएगा वो क्या करे, और मनुष्य ही है, उसकी क्षमता की सीमा है, उसको ये नहीं समझ में आता मैं शुरुआत कहाँ से करूं। लिवर इसका नाक में आ गया है, इसकी किडनियां हाथ में लेके घूम रहा है, एक चीज ठीक करूंगा उतनी देर में दूसरी चीज इसकी बम बोल जाएगी बिल्कुल। क्योंकि जितने भीतर के अंग होते हैं वो सब एक तरह से नहीं चलते, एक चीज को ठीक करिए तो दूसरी चीज गिरने लग जाती है, उनके अपने अपने अलग अलग विपरीत कई बार इलाज होते हैं। जो चीज़ हार्ट के लिए अच्छी हो सकती है वो किडनी के लिए घातक हो सकती है। दवाई दी हार्ट की, उतने में किडनी बैठ गई। डॉक्टर कहाँ से क्या करूं, ये क्यों होने देना है अपने साथ? इतने बीमार बन जाएं, इतने बीमार बन जाएं कि फिर मृत्यु के अलावा कोई चारा ही ना बचे। बहुतों के साथ होता है, मुझे भी बहुत लोगों को देख करके यही लगता है कि काश पुनर्जन्म होता हो।
क्योंकि इस जन्म में तो शायद इनके लिए अब कोई संभावना बची नहीं है। मुझे ऐसा नहीं सोचना चाहिए, पर ऐसा विचार आ जाता है। उसमें मेरा स्वार्थ है, क्योंकि मुझे पता है कि बचा तो इन्हें अभी भी सकते हैं, पर श्रम बहुत लगेगा। वो इतना ज़्यादा श्रम लगेगा कि उसको सोच के ही मैं ही घबरा जाता हूँ। तो फिर मैं कहता हूँ कि अब अगले जन्म में देखेंगे भाई, अभी तो ये तो मामला हद से ज़्यादा बिगड़ चुका है, अब कैसे संभालूँ। बहुत बुरा लगता है, पर व्यवहारिक तल पे कई बार स्वीकार करना पड़ता है कि मामला इतना ख़राब हो गया है कि अब इसमें हाथ डालना व्यर्थ है, श्रम की बर्बादी क्या नहीं कर सकते। और ऐसा अगर सिर्फ वृद्धजनों को लेकर लगता होता तो भी बात थी, जवान लोगों को लेकर भी कई बार ऐसा भाव आता है उनको देख करके। वो इतना गिर गया, इतना गिर गया और बेईमानी का उसने इतना अभ्यास कर डाला कि अब उसको पता भी नहीं लगता कि वो कब बेईमानी कर रहा है। बेईमानी उसका स्वभाव बन गई है, चुनाव नहीं, स्वभाव। तो चुनाव का जो उसके लिए अवसर है वो इतना शून्य नहीं हुआ है, पर इतना छोटा हो गया, इतना छोटा हो गया है कि आता है और पता भी नहीं चलता। यही काम यहाँ पिताजी कर रहे हैं। पिताजी को लग थोड़ी रहा था कि बेईमानी कर रहे हैं। हम्म? गायें थी, उनका पूरा दूध निचोड़ लिया था, और दूध निचोड़ने के बाद अब यह था कि इनको बुढ़ापे में कौन चारा भूसी करेगा। बड़ी चतुराई दिखाई, बोले देखो एक तो खर्चा बचेगा, नहीं तो अभी बूढ़ी गायें इनको पालना पड़ेगा, इनसे कुछ होगा तो है नहीं, तो इनको अभी हो सकता है पाँच पाँच सात सात साल और जिए। गाय दूध देना बंद कर देती, उसके बाद भी वो जीती कई साल। बोले इतने साल तक इनको खिलाओ पिलाओ। बोले मैं एक पंथ दो काज, खिलाने का खर्चा भी बचेगा और हमारी दान प्रियता के किस्से भी मशहूर होंगे। बुलाओ रे सब, बुलाओ सब ब्राह्मण लोग बुलाओ उनको, फिर दिया जा रहा है, ले ले ले। बड़ा पता नहीं कई हजार गायें थी, आगे आएगा सब। संख्या महत्वपूर्ण नहीं है, भाव समझिए। एक तीर से गायों पे खर्चा भी बच गया और कहला भी गए कि ये देखो यहाँ क्या चल रहा है, कितना बड़ा इनका दिल है। और सब वो सब वहाँ पे खड़े हो गए, वो लेने वाले भी वैसे ही, वो भी नहीं कह रहे कि ये काय को दे रहे हो ठठरी, इसको क्या ले जाऊँ, घर ले जाऊँ कि अस्पताल ले जाऊँ, ये जो तुमने मुझे दान में दी है चीज़, वो ये तो अपने पाँव चल के भी नहीं जाएगी, क्या लाऊं इसके लिए, कैसे कंधे पे उठा के ले जाऊं इसको, ऐसी ऐसी। और वो छोटू खड़ा है वहाँ पे, वो ये सब देख रहा है, चल क्या रहा है, ऐसे ही खड़ा होगा वो।
इतना ही नहीं, उसने पहले भी घर में बातचीत हुई होगी, वो भी सुन ली हो शायद, तो उसको पता भी हो कि ये सब करने के पीछे वास्तविक प्रयोजन क्या है, उसे सब तो उसको कान खड़े हैं। पिता को भी पता था कि इसको पता है, इसीलिए उसने जब जाकर के पिता से एक दो बार चार बार पूछा तो पिता चिढ़ गए। पिता चिढ़ गए, बोले मर। जैसे आजकल भी बोलते हैं ना, जा मर, तो उसी को थोड़ा सांस्कृतिक भाषा में ऐसे कह दिया कि मैं तुझे मृत्यु को सौंपता हूं। कहा यही होगा, जा मर। लड़का बड़ा अनूठा, बोला आप देख ही लेते हैं, हम तो जा रहे हैं, आएंगे आगे बात करेंगे, अभी से मैं क्या पूरा सब करूं। बहुत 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 अनूठी बात है ये। कोई कहीं पे बैठे थोड़ी है कि यम के सामने जाके खड़ा हो गया था नचिकेता। वो बात क्या है, वो प्रतीक क्या है उसके पीछे, उसकी हम पूरी चर्चा करेंगे आगे। तो एक और तो बात यह है कि अगर लंबा अभ्यास कर लो, खास तौर पर पीढ़ी दर पीढ़ी का अभ्यास है, पीढ़ी दर पीढ़ी से भी यही समझिए बस कि लंबा, अपने जीवन काल में ही लंबा, तो बड़ा मुश्किल हो जाता है। एक और तो ये बात है। फिर दूसरा वाक्य हमारे सामने आता है जो कहता है कुछ मुश्किल नहीं होता। देखो उसी माहौल से ये नया लड़का भी तो खड़ा हुआ है, क्या मुश्किल हो गया है? जिस शरीर के पिता और परपिता, उसी शरीर का नचिकेता भी तो है ना। ये फिर अलग चुनाव कैसे कर ले रहा है? कुछ मुश्किल नहीं होता। तो अब हम क्या करें, इतनी देर तक तो हम सिद्ध कर रहे थे मुश्किल हो जाता है, बाल्टी में छेद मत होने दो, जहाज में छेद मत होने दो। और नचिकेता का होना सिद्ध करता है कि कभी भी नई शुरुआत करी जा सकती है, मुश्किल नहीं है। दोनों ही बातें हैं ये। तो बताओ आसान है कि मुश्किल है? जो सही जवाब देगा उसको एक गाय मिलेगी। दान दिया जा रहा है भाई। आसान है कि मुश्किल है? बहुत बढ़िया, आपकी मर्जी, आपकी मर्जी। मैं आपको अगर कह रहा हूं बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल है, तो इसलिए कह रहा हूं ताकि आप बाल्टी में छेद होने ना दें। मैं आपको चेता रहा हूं, सतर्क कर रहा हूं कि छेद कर लोगे तो मुश्किल हो जाएगा। अच्छा है ना, छेद होने ही मत दो।
पर नचिकेता की बात हमें यह भी कहती है, कितने भी छेद हो गए हों फिर भी कभी भी एक नई शुरुआत करी जा सकती है। चेतना अतीत की बंधक नहीं होती। आप पर कोई बाध्यता नहीं है कि जैसे आप कल तक रहे हैं वैसे ही आपको आज भी होना है। कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आपका नाम, पता, इतिहास, स्मृतियाँ, कहानियाँ कैसी रही हैं। सब कुछ आज एकदम नया शुरू हो सकता है। और ये यदि मुश्किल है तो आपकी मर्ज़ी, और यदि आपकी मर्ज़ी हो तो ये बहुत आसान भी है। मत कहो कि आसान है, मत कहो कि मुश्किल है, सिर्फ चुनाव है।
हेलो सर।
जी।
सर मेरा क्वेश्चन ये है कि जितनी भी जितना मैं समझ पाया हूँ उपनिषदों को एंड स्टोइसिज्म और इन सबको कि it's all about being in the present moment और अपने जो डिसीजंस है वो कॉन्शियसली लेते हैं इंस्टेड ऑफ सबकॉन्शियसली कुछ भी कर दो और बाद में सोचोगे ये कैसे हो गया। तो uh, तो सर जब हम ये कॉन्शियसनेस की फाइट पे घुसते हैं कि अब मेरे को मैक्स टू मैक्स टाइम तक uh, अपने आप अपने एक्शंस के रिगार्डिंग अवेयर रहना है कि मैं क्या कर रहा हूँ क्या नहीं कर रहा हूँ, वो मेरा कॉन्शियस डिसीजन होना चाहिए। तो uh, शुरुआत में तो जोश होता है तो वो लंबे टाइम तक खिंच जाता है, बट uh, बीच में ऐसे फेजेस भी आते हैं कि जब कमजोरी पड़ती है कि अब हो गया, अब मेरे को चीट डे चाहिए, ब्रेक चाहिए मुझे, कि या फिर let's say दस दिन तक या दो तीन हफ्ते तक, एक महीने तक I have been able to accomplish those task, मेरा गोल अकम्प्लिश हो गया है, now I feel like कि हाँ चलो I am seeing improvement in my lifestyle and everything. तो जब वो चीट डे आता है तो ऐसा होता है कि मन ऐसा खेल जाता है कि it would exploit that cheat day, वो डे नहीं रह जाता फिर, या फिर वो चीटिंग नहीं रह जाती, वो एक्सप्लॉयटेशन बन जाती है। तो एक बात तो यही है कि how to manage cheat days, क्योंकि अगर किसी भी कोई भी let's say boxer है या रनर है, उसको अगर
Veer ji, for a cheat every day is a cheat day, no? सारी बात होती है कि करने वाला कौन है। आपको लग रहा है कि दस दिन में एक दिन आता है चीट डे, नहीं, बाकी के नौ दिन भी चीट डे हैं। आपने क्या कहा है? आपने कहा मैंने एक लक्ष्य निर्धारित करा, नौ दिन तक मैं उसमें चला, दसवें दिन मैं बिल्कुल बहक गया और मैंने कहा मचल के आज तो चीटिंग करनी है, और उस दिन मैंने कुछ ज़्यादा ही चीटिंग कर दी। मैं कह रहा हूँ वो चीटिंग आप पिछले नौ दिन भी कर रहे थे, आपको कैसे पता वो जो लक्ष्य है वो आपका है? और प्रमाण बहुत साफ है कि वो लक्ष्य आपका नहीं है। अगर आपका होता तो दसवें दिन आप बहक नहीं जाते ना।
वो लक्ष्य किसी संयोग से आया था, नौ दिन में वो संयोग बीत गया, दसवें दिन बचा नहीं, आप बहक गए।
नहीं नहीं सर, कोई मटेरियलिस्टिक गोल की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, सिर्फ एक
All goals are materialistic, there can be no immaterial goal. All goals are materialistic. Immaterial goal क्या होता है?
सर एज इन की मेरे को अपनी करंट एग्जिस्टेंस में ही बेस्ट और होश में रहना है।
हाँ, तो वो जिसको आप होश कह रहे हैं ना, वो होश की आपकी परिभाषा है। आप जिसको होश कह रहे हैं, अगर वो वास्तव में होश होता तो उसमें नौवें दसवें दिन बहकने की कोई संभावना नहीं हो सकती थी। समझिए बात को। आप गीता में हैं साथ में?
नहीं नहीं सर, फर्स्ट मंथ है मेरा ये।
फर्स्ट मंथ, धीरे धीरे बातें स्पष्ट होंगी। देखिए, आप जिसको अपना लक्ष्य बनाते हैं ना, वो लक्ष्य बनता है एक स्थिति में, एक संयोग में, उस समय कुछ प्रभाव थे, ठीक है। उदाहरण के लिए आप पार्टी में गए, वहाँ पार्टी में किसी ने आपको बोल दिया कि भाई आप बहुत मोटे हैं, तो आपने कहा मैं अपना लक्ष्य बनाऊंगा। चीट डे का इस्तेमाल आमतौर पे खाने पीने में किया जाता है और भी चीज़ों में होता होगा। आपने कहा मैं लक्ष्य बनाऊंगा, अब वो पार्टी बीत गई, नौ दिन बीत गए, वो बात आप भूल गए, अब चीट डे आ जाएगा। इसी तरीके से, इसी तरीके जी आप ही बोले।
ए टू जेड कोई इंसान नहीं जा सकता। uh, हम ए टू बी जाते हैं, फिर बी टू सी जाते हैं, हम वो इंसान बदलता रहता है इवेंचुअली। तो हम अगले क्षण वो नहीं रह जाते जो हम पिछले क्षण में थे, अगर हम अपने ऊपर काम कर रहे हैं। तो ये ट्रांसफॉर्मेटिव प्रोसेस है एक, जिसमें हम चेंज होते चले जाएंगे।
आप अपने ऊपर काम कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो, ahankar प्रभावों के तले बदलता रहता ही है। तो A to B, B to C तो आप कुछ भी ना कर रहे हो तो भी हो रहे हैं, है ना। तो ये जो आपने अभी अपना प्रॉब्लम स्टेटमेंट ही बताया है, ये प्रॉब्लम स्टेटमेंट प्रॉब्लम का पार्ट है। आप प्रॉब्लम बता नहीं रहे, आप जो बता रहे हैं वो बताना ही अपने आप में प्रॉब्लम है, क्योंकि आप जो बता रहे हैं अभी वो चीज़ ठीक नहीं है। ये जो पूरा होता है, उदाहरण के लिए आप बोल रहे हैं, पहली बात आपने, मुझे लग रहा है सारी चीज़ ये है कि बस मुझे कॉन्शियस रहना है। अब कॉन्शियस रहना माने क्या होता है? अहम चैतन्य रहे, इसका अर्थ क्या होता है? कहाँ से आएगी वो चेतना, क्या चीज़ है?
और जो संत कबीर थे वो अपना कपड़ा बुनते बुनते ही एनलाइटनमेंट अचीव कर गए। तो हमें कुछ स्पेशल करने की जरूरत नहीं है to be conscious and to improve.
अरे इतने लोग कपड़ा बुन रहे हैं, उनका हो गया। हाँ उशन, क्या कामना है कि जो कर रहे हैं आप वही करते रहें और हो भी जाए मामला। वहां वो बोल रहे हैं कि मोहे मरण का चाव और मरते पहले जे मरे अमर अजरावर होए, और आप कह रहे हैं जो चल रहा है वही चलता रहे। हूं, जो चल रहा है वही चलता रहेगा, तो जो चल रहा है वो भी चलता रहेगा। अभी आप, अब आप रुकिए अभी थोड़ा सा ना, और, और सत्रों को थोड़ा सुनिए, बात आगे बढ़ेगी। हम्म, थोड़ा सा अभी प्रश्नों में गहराई आएगी। शुरुआत अच्छी है, आपके पास एक, एक शब्द है कॉन्शियसनेस, वो कॉन्शियसनेस ही क्या है इसको आप धीरे धीरे करके अभी और समझिएगा। हम्म, बात अभी बढ़ेगी आगे, सुनते रहिएगा और प्रश्न पूछते रहिएगा। हम्म, प्रश्न बदल जाएगा, अगली दो बार चार बार में सवाल बदल जाएगा।
प्रणाम आचार्य जी। आचार्य जी, आपने बताया कि हम एक बार बेईमानी करते हैं तो हम अपने आप को बार-बार बेईमानी करने के लिए बढ़ावा दे देते हैं। तो जैसे कि मैं देखती हूँ कि मैंने कुछ सोचा कि मुझे करना है और ये बात मैंने जगत को देख के निर्धारित किया कि मुझे ये करना चाहिए था। एक लेवल ये हो गया। फिर एक दूसरा लेवल ये आया कि मैंने अपने भीतर ही कुछ स्टैंडर्ड्स बना के रखे कि मुझे ऐसा हो जाना चाहिए और फिर मैंने सोचा कि मैं इसको अचीव कर लूंगी। तो फिर मैं अगर अचीव नहीं कर पा रही हूँ तो फिर वो बेईमानी हो गई थोड़े भीतरी लेवल पर। तो अब ये भी लगता है कि जो भीतर है वो बिल्कुल सब कुछ बाहर से ही आ रहा है, बाहर जगत जो है वो एकदम भीतर घुसा हुआ है। तो अब ये मैं डिफरेंशिएट ही नहीं कर पा रही हूँ कि बेईमानी कब होगी, बेईमानी क्या है और मैं कब मानूं कि मैं बेईमानी कर रही हूँ।
ईमानदारी का मतलब होता है जो कुछ भी लग रहा है उस पर जितनी क्षमता हो उससे प्रश्न खड़े करना।
सत्य को पकड़ पाने की हमारी कोई क्षमता नहीं, लेकिन मान्यता, झूठ, कल्पना, स्वार्थ, इनको हम पकड़ सकते हैं ना। तो जो भी आपको बहुत उचित लग रहा हो, यथार्थ लग रहा हो, उसके सामने चार सवाल खड़े करने, भले ही ये खतरा होता हो कि चार सवाल खड़े करने से जो सुखद स्वार्थ है वो छिन सकता है, तो भी सवाल करने हैं। बेईमानी पकड़ने का और कोई तरीका नहीं होता। बेईमानी हमेशा आपको मान्यता देती है, सत्य आपको कुछ नहीं दे सकता। सत्य तो आपको बस दृष्टि देता है, प्रकाश देता है, देखते चलो, समझते चलो। बेईमानी कहती है देखने समझने की जरूरत नहीं, समझ आ चुका है और एक निष्कर्ष है, एक मान्यता है। आपके पास हमेशा एक निष्कर्ष होगा, मान्यता होगा। उदाहरण के लिए आपने किसी चीज़ को बड़ा समझ लिया है, मूल्यवान समझ लिया है, तो आपको एक मिल गया ना कि मुझे सच पता है कि ये चीज़ कीमती है या ये चीज़ सचमुच कीमती है। ऐसा आपने एक अपने लिए वक्तव्य बना लिया ना। हाँ, तो अब इस वक्तव्य को पकड़िए और इससे चार सवाल पूछिए, एक के बाद एक, और भागने मत दीजिए। कीमत माने क्या, कहाँ से तेरी कीमत आई, कल तक नहीं थी, आज कैसे हो गई, क्या कल भी रहेगी? कोई मुझे नहीं बताता कि तेरी कीमत हो क्या, तब भी तेरी कीमत रहती। हुँ? अपनी ही जो बातें हैं उन बातों से जरा जांच पड़ताल करी जाती है, इंटरोगेशन करा जाता है। यही तरीका है बस बेईमानी पकड़ने का, और कुछ भी नहीं। और ये थोड़ा सा कठिन होगा क्योंकि जो अपनी बातें होती हैं वो तो अपनी बातें होती हैं, उन पर सवाल उठाओ तो लगता है जैसे हम पर ही किसी ने सवाल उठा दिया, तो बुरा लगता है, थोड़ा दर्द सा होता है। कई बार वो बात फिजूल की भी लगती है कि भाई बात समझ में आ तो गई है, अब क्या चार बार उसको परखें। हम्म, आपकी किताब में ही कोई चैप्टर होता होगा, आपको कई बार लग जाता है ये तो मुझे समझ में आ गया, होता है।
फिजिक्स है, मान लीजिए आप फिजिक्स है, उसमें एक चैप्टर है सिंपल हार्मोनिक मोशन, आपने पढ़ लिया, आपको क्या लगा? समझ में आ गया है। कितना समझ में आया है वो तो तब पता चलेगा ना जब आगे जो न्यूमेरिकल दिया है ज़रा हाथ तो लगाओ उसको। तो अपनी पोल खोलनी बहुत ज़रूरी होती है, क्योंकि भीतर जो बैठा है आलसी, तमोगुणी, ahankar, उसको तो जल्दी से बस ये घोषित कर देना है कि मेरा तो हो गया, मुझे तो बात समझ में आ गई। अब आएगी काहे कि नौ बजे पढ़ने बैठे थे, अब ग्यारह बज गया है, ऊँघ रहे हैं, तो ये लगने ही लग जाता है कि समझ में आ गया। जब बहुत नींद आ रही हो किताब को लेकर के तो सबको लगने लग जाता है कि बात पूरी तरह समझ में आ चुकी है। बताओ क्यों लगने लग जाता है? नहीं समझ में आई तो सो नहीं पाओगे, सोना है तो बात समझ में आ चुकी है, आ गई बात समझ में, मुझे तो सब पता है। तो उसका जवाब क्या होता है? उसका जवाब होता है उसी किताब में चैप्टर के पीछे सवाल दिए होते हैं, बेटा दो तीन लगा लो जरा। ये होता है आत्मावलोकन, कि खुद से ही सवाल पूछ लिए, उसी उसी किताब में ही सवाल दिए थे। और उससे भी और जो करारा तरीका होता है वो क्या होता है कि जा कर के आई रोडो उठा लो, बहुत खुश हो रहे हो कि आ गया ऐसे चम समझ में, और देखो कि वहाँ भी कुछ सवाल दिए हुए हैं, समझ में आ गया होगा तो वो जो सवाल है उनको ऐसे झट से निपटा दो। ये होता है कि फिर किसी ऐसे के पास चले गए जो आपको परख सकता है। पहले तो खुद ही परख लो, और जब भरोसा हो जाए अपने ऊपर कि ठीक है तो फिर किसी और के पास चले जाओ, वो भी आपको परख ले। लेकिन आमतौर पे आदमी जितना ज़्यादा सपनों में जी रहा होगा और झूठ में जी रहा होगा, वो उतना ज़्यादा कतराएगा किसी भी तरीके की जांच पड़ताल से, परीक्षण से, इंटरोगेशन से। उसके पास कुछ ऐसा है ना जिसकी कलई खुल सकती है, और उसका कतराना ही बता रहा है कि उसको पता है कि उसे कुछ अभी पता नहीं है। अगर तुम्हें सचमुच लग रहा होता कि तुम्हें पता है तो तुम कतराते क्यों? तुम्हें लग रहा होता ज़िंदगी सुलझी हुई है तो ज़िंदगी के केंद्रीय मुद्दों पर बात करने से भागते क्यों, शर्माते क्यों? दुनिया भर के मुद्दों पे बात कर लो, अभी जो एकदम केंद्रीय मुद्दे हैं उन पे बात करके दिखाओ। नहीं करोगे बात, नहीं करेंगे। उनको पता है कि वहाँ धांधली है, गड़बड़ है, नहीं करेंगे बात।
चार यार मिलते हैं, वो बड़े एकदम जिगरी हैं एक दूसरे के, कॉलेज के दिनों से। अभी इधर ज़्यादा दिन बीत गए, एक दो साल बाद मिल रहे हैं, एकदम रात भर मिलेंगे, बैठेंगे, ये गप्पें चलेंगी, कॉलेज के दिनों की यादें ताज़ा हो रही हैं, रीयूनियन ये सब अपना चल रहा है बढ़िया, सारी बातें करेंगे, बस वही बातें नहीं करेंगे जो उनकी ज़िंदगी में इस वक्त सबसे केंद्रीय हैं, उन बातों को बिल्कुल बचा जाएंगे, एकदम नहीं करेंगे। जो बातें न करने का मन करता हो वो बातें ज़रूर करो। जिन सवालों से घबरा घबरा के छुपते फिरते हो उन सवालों का सामना करो। असली सवाल तो वो होते हैं जो आप लोग पूछते ही नहीं कभी। हम्म? जवाब देना तो बहुत आसान चीज़ है, मुझे आपको सवाल देने पड़ते हैं। आपके पास तो अभी ठीक से सवाल भी नहीं है। जिस दिन समझ लीजिए आपके पास ठीक सवाल आ गए, उस दिन आपको मेरी ज़रूरत भी नहीं रहेगी। ठीक सवाल आते ही जवाब बिल्कुल सामने ही रखा होता है। आपको जवाब इसीलिए नहीं मिलते क्योंकि आपके सवाल ही उल्टे पुल्टे हैं। आज भी नहीं देख रहे लोगों के संदेश आते, कहते हैं ये फलाना वीडियो है, इसमें आपने उस सवाल का तो जवाब ही नहीं दिया जो उसने पूछा था। हाँ, अगर तुमको इतना दिख रहा है तो तुम्हारे जितनी तो कम से कम बुद्धि मेरे में भी है। मुझे भी पता है कि मैंने उसका जवाब नहीं दिया जो उसने पूछा था, क्योंकि जो उसने पूछा था उसमें कोई मूल्य नहीं था। मैंने उसे उस चीज़ का जवाब दिया है जो उसे पूछनी चाहिए। ये ऐसी सी बात है कि कोई बच्चा आए छोटा, हम्म, और वो आपसे कहे कि पैसे दे दो, और वो ऐसे अपनी छोटी सी हथेली करके खड़ा हो गया है। वो सोच रहा है कि आप सिक्के विक्के रख दोगे, क्योंकि यही उसका अनुभव रहा है जीवन में कि जब भी किसी से उसने मांगा है तो उसको छोटा समझ के किसी ने सिक्का रख दिया ऐसे, तो ऐसे इतना सा, और आप एक दो हज़ार का नोट निकाल के उसकी छोटी सी पॉकेट में डाल देते हैं। तो कोई देख रहा था, कूद के आया, बोला बच्चे के साथ धोखा किया ना, वो जो मांगने आया था वो तो दिया ही नहीं, वो अठन्नी चवन्नी मांगने आया था, क्या चाहते हो वही दे देता उसको।
उस बेचारे को पता ही नहीं है कि अठन्नी चवन्नी से अधिक मूल्य का भी कुछ होता है। तो जैसा वो है छोटा सा, वैसे ही वो छोटी सी अपनी अंजुली लेके आ गया था, अठन्नी दे दो। आज तक उसे मिली अठन्नी आए, वही अठन्नी ये मांगने आ गए। और फिर उसकी जेब में कुछ देखा, बात घुमा दी ना, देखा बात घुमा दी। ये आदमी हमेशा बात घुमा देता है, सीधा जवाब देता ही नहीं। सीधा जवाब माने अठन्नी। क्या करोगे सीधा जवाब लेके? सीधा जवाब देने वाले तो तुम्हारे घर में ही पांच बैठे हैं, चले जाओ अपने यारों के पास, तुम्हारी सारी समस्याओं के सीधे जवाब दे देंगे वो। जिस तल का तुम्हारा सवाल है, जब उसी तल का जवाब मिल जाता है तो तुम कहते हो ये सीधा जवाब है। लेकिन जिस तल का तुम्हारा सवाल है उसी तल का तुम्हें जवाब मिल गया तो वो जवाब दो कौड़ी का हो गया, सवाल ही दो कौड़ी का है। सवाल को उत्तर नहीं चाहिए होता, सवाल को समाधान चाहिए होता है। और ज़्यादातर लोग ये अंतर ही नहीं समझते कि उत्तर और समाधान एक चीज़ नहीं हो सकते। समाधान का मूल्य बहुत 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 ज़्यादा होता है। पर कुछ हैं ऐसे लाजवाब लोग, उनको अगर समाधान दो तो वो कहते हैं देखा जवाब तो दिया ही नहीं। हम्म, मैंने क्या मांगी थी? चवन्नी। चवन्नी तो दी ही नहीं ना। इधर देख, यहाँ जहाँ दिल होता है ना, वहां नोट डाला एक दो हजार का, वो नहीं समझ में आता। सही सवाल पैदा करिए। सारा खेल इसका है कि हम सही समस्या पर उंगली रख पाए, आइडेंटिफाइंग द रियल प्रॉब्लम। आप चिकित्सक के पास जाते हो, आप बोलते हो <clears throat> खांसी है, तो वो आपकी बात सुन के आपको खांसी का जवाब दे देता है या वो आपको टीबी का जवाब देता है? आपके देखे आपको क्या है? तो आपका सवाल भी यही है, खांसी है, खांसी का कुछ, तो वो आपके अनुसार जवाब दे या अपने अनुसार जवाब दे? और वो तो देख रहा है कि खांसी वांसी कुछ नहीं, तुझे तो टीबी है। खांसी तो एक छोटा सा लक्षण है और पचास लक्षण तुझे अभी पता भी नहीं है। पर बहुत नाराज होंगे, कहेंगे हम खांसी की दवा मांगने गए थे और ये पता नहीं क्या क्या दे दिया इन्होंने, ये देखो। सीधी दवाई नहीं देते। जब हम कहें कि खांसी है तो खांसी की दवाई दो। या यहाँ कंधे में दर्द हो रहा है, बताइए क्या है, क्या लगा लें यहाँ पे, कुछ दीजिए मलहम वलहम। भाई तुझे हार्ट अटैक आया था इसलिए इधर दर्द हो रहा है तुझे, और तू क्या सोच रहा है कि कंधे में दर्द है, बताइए क्या करना है, कुछ ऐसे दबाव वाले क्या करें।
मेरे लिए सबसे खुशी की बात होती है जब सामने सही सवाल आता है। मुझे पता होता है कि अब मैं न भी बोलूं तो चलेगा, और मज़े की बात यह है कि तब मैं सबसे ज़्यादा बोलता हूँ। जिसने समस्या को पकड़ लिया वो समाधान से अब कहाँ दूर है। समस्या पकड़ते ही समाधान सामने आ जाता है। असली समस्या तो उनकी है जिनको समस्या पता ही नहीं, और वो पता नहीं किन ख्वाबों ख्यालों में है, वो कहीं और से कोई कृत्रिम समस्या निर्मित कर लाए हैं या कह रहे हैं समस्या है ही नहीं, वो इस तरह अपना डोलते रहते हैं। No problem, if no problem then no solution. हम्म, और हमारी तो संस्कृति बन गई ना क्या, नो प्रॉब्लम का सही जवाब क्या होना चाहिए? No solution. Come up with the problem if you want a solution and come up with the genuine problem. इधर उधर की मक्कारी मत बताओ, जो असली बात है खोल के सामने रखो। हम्म?
नमस्कार। मेरा नाम तरुण है और मैं आचार्य जी से अ, नवंबर 2022 से गीता सत्रों से जुड़ा हुआ हूँ और अ, ऐसा सुनते हुए मुझे अ, तीन साल के लगभग अ, समय हो चुका है आचार्य जी से। और आचार्य जी से जुड़ने के बाद में जीवन में मेरे बहुत सारे परिवर्तन आए और उसमें एक परिवर्तन जो मैं ये बताना चाहूँगा कि अ, जीवन का देखने का नजरिया बदल गया है कि पहले जो चीजें जिनमें जहाँ वक्त बिताया करते थे वहाँ से अब वक्त को छोड़कर कहीं और बिताने लग गए हैं। मतलब जैसे कि अ, जैसे आचार्य जी बताते हैं कि कि जीवन में एक बहुत बड़ा बदलाव वो होता है कि जो व्यर्थ के काम थे उसको छोड़कर अब कोई सार्थक काम करने लग जाओ। तो एक ये जीवन में एक ये अनुभव आने लग गया है कि अ, मतलब जीवन में एक ये परिवर्तन आ गया है कि व्यर्थ के काम छूट गए हैं और जो सार्थक काम है, जो अ, जो अ, जो हमारे जीवन के लिए भी और बाकियों के जीवन के लिए भी अ, जरूरी है, उन कामों में अभी समय लगने लग गया है। तो एक ये मेरे हिसाब से बहुत बड़ा बदलाव मैंने अपने अंदर देखा है आचार्य जी से जुड़ने के बाद।